हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम बात करने वाले हैं PakistanvsBangladesh, जो कि forty first T twenty world cup का मैच है, उसके बारे में। आपको बता दूं, जिस दिन ये मैच होने वाला है उसी दिन ही तीन मैचेस होंगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के, और ये मैच होगा डेढ़ बजे दोपहर को। और इससे पहले जो साउथ अफ्रीका और नीदरलैंड्स का मैच खेला जाएगा वो खेला जा रहा है सुबह साढ़े पाँच बजे। जी हाँ, और जो उसके नेक्स्ट मैच खेला जाएगा वो इंडिया और जिम्बाब्वे का खेला जाएगा। जो पाकिस्तान के नेक्स्ट खेला जाएगा वो इंडिया और जिम्बाब्वे के बीच खेला जाएगा। तो गाइज ये है तीन मैचेस जो खेले जाएंगे आज टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के। तो चलिए जानते हैं इंडी सबसे पहले हम पाकिस्तान और बांग्लादेश के जो मैच होने वाला है उसकी इंफॉर्मेशन। तो ये मैच होने वाला है 6 नवंबर संडे को साढ़े नौ बजे एडिलेड ओवल पर ये मैच खेला जाएगा। इस ग्राउंड पर पाकिस्तान ने पहले कोई भी मैच नहीं खेला है इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, लेकिन बांग्लादेश के साथ हुआ था इसी ग्राउंड पर मैच इंडिया का, जिसको इंडिया की टीम ने जीता था। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान और बांग्लादेश के चांसेस है सेमीफिनाले में जाने के, वो कितने हैं और कैसे हैं और कैसे नहीं हैं। तो गाइस आपको बता दें, सुबह सुबह साढ़े पाँच बजे होने वाला है साउथ अफ्रीका और नीदरलैंड्स का मैच, और अगर उस मैच को बाई चांस नीदरलैंड्स जीत जाती है तो ही दोनों ही टीम्स में से किसी का चांस हो पाएगा आगे सेमीफिनाले में जाने का। लेकिन अगर साउथ अफ्रीका उस मैच को जीत जाती है और जो अगला मैच है पाकिस्तान और बांग्लादेश के बाद वाला इंडिया और जिम्बाब्वे का, उसको इंडिया की टीम जीत जाती है, तो इन दोनों टीम्स में से कोई भी टीम सेमीफिनाले में नहीं जा पाएगी, क्योंकि आपको पता है ऑलरेडी टॉप, टॉप पर है इंडिया की टीम छः पॉइंट से और सेकंड नंबर पर है साउथ अफ्रीका, और जो बांग्लादेश और पाकिस्तान की टीम है इन दोनों के पास ही चार चार पॉइंट्स हैं। लेकिन जो पाकिस्तान का नेट रन रेट है वो प्लस में चल रहा है, वही बांग्लादेश का जो नेट रन रेट है वो माइनस में चल रहा है। तो चलिए ये हो गई हमारे पास बात बांग्लादेश और पाकिस्तान सेमीफिनाले में कैसे जा सकता है या कैसे नहीं। अब आगे चलते हैं दोनों ही टीम्स की तरफ। <coughs> तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं उन सभी प्लेयर्स की जो कि है दोनों ही टीम्स में। हमारे पास प्लेइंग 15 की बात करने वाले हैं। पाकिस्तान के प्लेइंग 15 की बात करें तो बाबर आजम है कैप्टन, उसके बाद अली हैं, हैरिस रऊफ हैं और शाह हैं, नवाज हैं, उसके बाद फिर से शाह हैं, उसके बाद मसूद हैं, जमन हैं और खान हैं, उसके बाद अली हैं, अहमद हैं, हसनैन है, मोहम्मद रिजवान जो कि विकेट कीपर हैं, उसके बाद है अफरीदी और वसीम जूनियर। ये हो गए हमारे पाकिस्तान के प्लेइंग 15। अब चलते हैं बांग्लादेश के प्लेइंग 15 की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हसन है जो कि कैप्टन ऑलराउंडर है, उसके बाद है हुसैन, फिर है लिट्टो दास, फिर है हसन विकेट कीपर, उसके बाद अहमद है, महमूद है, अहमद है, शरीफुल इस्लाम है, हसन मिराज है, एम हुसैन है, वाई अली है, रहमान है, ई हुसैन है और हुसैन शांतो है, उसके बाद है एस सरकार। तो ये हैं बांग्लादेश के प्लेइंग 15 जो प्लेयर्स हैं टोटल। और अगर आप जानना चाहते हैं प्लेइंग 11 तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात करने वाले हैं दोनों ही टीम्स के बारे में कि दोनों ही टीम्स का लास्ट मैचेस में क्या परफॉर्मेंस रहा था और हेड टू हेड भी साथ में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टीम की फॉर्म की हम बात कर रहे हैं लास्ट फाइव मैचेस की। तो यहाँ पर पाकिस्तान की अगर बात करें तो तीन मैचेस हारा है पाकिस्तान और दो जीता है। वहीं पर सेम टू सेम बांग्लादेश के साथ भी हुआ है कि तीन मैचेस हारे हैं और दो मैचेस जीते हैं। और हेड टू हेड की अगर हम बात करें दोनों ही टीम्स के बीच तो आप देख सकते हैं पाकिस्तान ने 10 में से हम लास्ट 10 मैचेस की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान ने आठ मैचेस जीते हैं, वहीं बांग्लादेश ने सिर्फ दो मैचेस जीते हैं। और वहीं अगर बारिश की बात करें तो इस मैच में बारिश के कोई चांस नहीं है, सिर्फ फोर परसेंट चांस है कि बारिश हो सकती है, वरना तो आप मान लीजिए कि बारिश नहीं होने वाली है। तो ये हो गए हमारे दोनों ही टीम्स का हेड टू हेड और हमने जान लिया है दोनों की Recent Performance कैसी है। दोनों वैसे तो बराबर ही चल रहे हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, लेकिन अब हम अगर हम नॉर्मली बात करें तो पाकिस्तान ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है अगर हम उसको कंपेयर करें बांग्लादेश की टीम से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे आप देख सकते हैं ये आ गया है हमारे पास टीम का कंपैरिजन, दोनों ही टीम्स का कंपैरिजन कर लेते हैं। यहाँ पर हम लोग लास्ट दस मैचेस की अगर बात करें उनके बेस पे हम बात कर रहे हैं, फिफ्टी परसेंट चांस है पाकिस्तान के जीतने के, वहीं थर्टी परसेंट है बांग्लादेश के जीतने के। एवरेज पाकिस्तान का वन फोर्टी सेवन है और बांग्लादेश का वन फोर्टी टू है। हाईएस्ट पाकिस्तान का वन सेवेंटी सेवन है और बांग्लादेश का वन सेवेंटी थ्री है। लोएस्ट जो है पाकिस्तान का कम है नाइन्टी फाइव और बांग्लादेश का है नाइन्टी एट। तो यहाँ पर हमने देख लिया है कि फिफ्टी परसेंट चांसेस है पाकिस्तान के जीतने के, वहीं थर्टी परसेंट है सिर्फ बांग्लादेश के जीतने के। Average Score, हाईएस्ट स्कोर भी हमने बात कर ही ली है। तो चलिए आगे चलते हैं। आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर है हमारे पास वो मैचेस जहाँ पर बांग्लादेश और पाकिस्तान की टीम दोनों ही आमने सामने खेली थी लास्ट मैचेस में। तो ये हमारे पास तीन मैचेस दिए हुए हैं और तीनों में ही पाकिस्तान ने विन किया है। तो चलिए इन तीनों मैचेस की हम डिटेल में इंफॉर्मेशन जानते हैं आगे, ताकि हमें पता चल सके कि दोनों टीम्स जब आमने सामने आती हैं तो कैसा खेलती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बांग्लादेश ने बनाए हैं 173 रन छह विकेट पे, वहीं पाकिस्तान ने 177 थ्री विकेट्स पे। पाकिस्तान जीता था सात विकेट से इस मैच को। और यहाँ पर प्लेयर ऑफ द मैच थे मोहम्मद रिजवान, जो कि जाने माने खिलाड़ी हैं। आईसीसी टी ट्वेंटी जो बैट्समैन है उसमें भी टॉप फाइव की लिस्ट में है, टॉप वन फर्स्ट नंबर पे भी यही थे फर्स्ट पोजीशन पे, लेकिन अब अच्छा परफॉर्मेंस ना आने की वजह से अब सूर्य कुमार आ गए हैं T twenty world cup sorry T twenty का जो बैट्समैन है टॉप रैंकिंग में, वहां पर अब नंबर वन पर सूर्य कुमार यादव आ गए हैं। तो इनकी बात करें अगर परफॉर्मेंस की, तो इन्होंने 56 बॉल में 69 रन्स बन, बनाए थे, प्लेयर ऑफ द मैच रहे थे ये इस मैच में। आगे बात करें अगर इनिंग्स की, तो बांग्लादेश की इनिंग्स में आप देख सकते हैं <coughs> सॉरी लिट्टो दास ने बनाए थे 42 बॉल्स में 69 रन, शाकिब अल हसन ने 42 बॉल्स में 68 रन। वहीं अगर बात करें पाकिस्तान की बॉलिंग की, तो नसीम शाह ने दो विकेट ली, 27 रन दिए, और वहीं मोहम्मद वसीम ने दो विकेट ली और 33 रन दिए। अब बात करते हैं पाकिस्तान की इनिंग की, तो आप देख सकते हैं मोहम्मद रिजवान ने 56 बॉल्स में 69 रन बनाए थे। बाबर आजम जो कि कैप्टन है 40 बॉल्स में 55 रन बनाए थे। वहीं बांग्लादेश के जो बॉलर्स हैं हसन महमूद, इन्होंने दो विकेट्स ली, 27 रन दिए। सौम्या सरकार बांग्लादेश के बॉलर ने एक विकेट ली और छह रन दिए थे। तो ये कर ली हमने एक मैच की बात जो कि हुआ है बांग्लादेश और अब बांग्लादेश और पाकिस्तान के बीच में। तो गाइज आपने देखा है कि इस मैच में तो बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान अच्छा परफॉर्मेंस कर गए, लेकिन अब जो हमने मैचेस देखे हैं पिछले कुछ पाकिस्तान के, वहां पर हमें देखने को मिला है कि जो ये दोनों प्लेयर्स हैं पाकिस्तान के टॉप के जो बैट्समैन हैं, ओपनिंग करते हैं, जो ये आजकल अच्छा नहीं खेल पा रहे हैं, इनकी फॉर्म अच्छी नहीं चल रही है, ये इतना अच्छा स्कोर नहीं कर पा रहे हैं। और अगर इस मैच में भी ऐसा हुआ तो पाकिस्तान के लिए ये मैच जीतना बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। तो चलिए आगे चलते हैं अगले मैच पर। <coughs> तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाकिस्तान जीता है यहाँ पर 21 रन से और बनाए थे 167 पाकिस्तान ने 5 विकेट के नुकसान पे, वहीं बांग्लादेश ने 146 8 विकेट के नुकसान पे। पाकिस्तान की इनिंग्स की अगर हम बात करें, मोहम्मद रिजवान का नाम फिर से आया है, 50 बॉल में 78 रन बनाए। शान मसूद हैं 22 बॉल्स में 31 रन बनाए। तस्कीन अहमद बांग्लादेश के बॉलर दो विकेट ली, 25 रन दिए। मेहंदी हसन ने एक विकेट ली और 12 रन दिए। बांग्लादेश की इनिंग की बात करें यसीर अली ने यासिर अली ने 21 बॉल्स में 42 रन्स बनाए, लिटो दास ने 26 बॉल में 35 और मोहम्मद वसीम ने तीन विकेट ली बांग्लादेश की और 24 रन दिए। वहीं पे नवाज़ ने दो विकेट ली और 25 रन दिए थे। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं player of the match Mohammad Rizwan है, 50 बॉलों में 78 इन्होंने रन बनाए थे। तो दो मैचेस में हमने देख लिया है कि मोहम्मद रिजवान यहाँ पर प्लेयर ऑफ द मैच थे और अगर इसी तरह से खेले रिजवान इस मैच में तो पाकिस्तान के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है। अब आगे चलते हैं। आगे हमारे पास एक और मैच आ गया है बांग्लादेश और पाकिस्तान के बीच जो हुआ था। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान पाँच विकेट से जीता है। यहाँ पर स्कोर्स आप देख सकते हैं दोनों के कुछ ज़्यादा नहीं है। 124 बनाए हैं बांग्लादेश ने और 127 बनाए हैं पाकिस्तान ने। इनिंग्स की बात करें तो यहाँ पर बांग्लादेश ने पहले खेला था, मोहम्मद नईम ने बनाए थे 50 बॉल्स में 47 रन। उसके बाद पटवारी ने बनाए थे 23 बॉल्स में 22 रन। वहीं मोहम्मद वसीम ने दो विकेट ली और 15 रन दिए बांग्लादेश को और उस्मान ने दो विकेट ली और 35 रन दिए थे बांग्लादेश को। तो ये हो गई बांग्लादेश की इनिंग। चलते हैं पाकिस्तान की इनिंग पर। तो पाकिस्तान की इनिंग में आप देख सकते हो हैदर अली ने 38 बॉल्स में 45 रन्स बनाए, रिजवान फिर से आए हैं 43 बॉल्स में 40 रन्स बनाए। उसके बाद रियाद ने थ्री विकेट्स ली और 10 रन दिए थे जो बांग्लादेश के बॉलर हैं। वहीं पे अनीमुल इस्लाम ने एक विकेट ली और 26 रन दिए थे। इस मैच में प्लेयर ऑफ द मैच थे हैदर अली, पाकिस्तान के प्लेयर। 38 बॉल्स में इन्होंने 45 रन बनाए थे। तो जैसा कि आपने देख लिया है कि यहाँ पर भी जो प्लेयर ऑफ द मैच है पाकिस्तान के ही प्लेयर है और मैच भी जीती पाकिस्तान की टीम ही है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि पाकिस्तान की टीम जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है अगर हम कंपेयर करें बांग्लादेश से। और साथ ही साथ एक बात ये भी है कि जो नेट रन रेट है वहाँ पर बांग्लादेश माइनस में चल रहा है और पाकिस्तान चल रहा है प्लस में। तो अगर पाकिस्तान को आगे और बढ़ना है, उनको अपना जो है नेट रन रेट और ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि आगे उनको जाके नीद सॉरी साउथ अफ्रीका और इंडिया से कॉम्पिटिट करना होगा। और आपको ये भी बता दें कि बांग्लादेश अगर ये मैच जीत जाता है तो उनके उनको भी यही करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा रनों से उन्हें जीतना पड़ेगा, तभी आगे वो बढ़ पाएंगे। आगे चलते हैं हम इंफॉर्मेशन पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास टॉप पिक्स के प्लेयर्स हैं। तो इनकी अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमारे पास विकेट कीपर्स की कैटेगरी है। तो यहाँ पर लिट्टो दास है, इंडिया के खिलाफ इन्होंने 27 बॉल्स में बनाए थे 60 रन। वहीं जिम्बाब्वे के खिलाफ 12 बॉलों में 14 रन और साउथ अफ्रीका के खिलाफ 31 बॉलों में 34 रन। दूसरे हमारे पास मोहम्मद रिजवान है। इन सब, इनका नाम तो आप सबने सुना ही है कि पाकिस्तान के बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, ये बैट्समैन विकेट कीपर हैं।
और बैटिंग भी बहुत अच्छी करते हैं। नीदरलैंड के खिलाफ 39 बॉल्स में इन्होंने 49 रन्स बनाए, जिम्बाब्वे के खिलाफ 14 रन्स बनाए और इंडिया के खिलाफ 12 बॉलों में चार ही रन बना पाए थे। अब चलते हैं बैट्समैन की तरफ, तो यहाँ पर हैं पाकिस्तान के शान मसूद। शान मसूद की गेम की बात करें, रिसेंट जैसा इन्होंने खेला है, नीदरलैंड के खिलाफ सिर्फ 12 रन बना पाए थे, जिम्बाब्वे के खिलाफ 44 और इंडिया के खिलाफ हाफ सेंचुरी 52 बनाए थे। वहीं अगर अगले बैट्समैन की बात करें तो यहाँ पर है नाजमुल। नाजमुल बांग्लादेश के जो है बैट्समैन है। इनकी अगर Recent Performance की बात करें, इंडिया के खिलाफ 21 रन बना पाए थे, जिम्बाब्वे के खिलाफ 71 बनाए थे और साउथ अफ्रीका के खिलाफ सिर्फ नौ ही रन बनाए पाए नौ ही रन बना पाए थे। उसके बाद है आफिफ हुसैन। आफिफ हुसैन की जो रिसेंट फॉर्म है वो ज़्यादा अच्छी नहीं चल रही है, क्योंकि इंडिया के खिलाफ ती, सिर्फ तीन रन ले पाए थे, जिम्बाब्वे के खिलाफ 29 और उससे पहले साउथ अफ्रीका के खिलाफ सिर्फ एक ही रन ले पाए थे। तो ये हो गए हैं हमारे बैट्समैन। अब आगे चलते हैं ऑलराउंडर्स पर। तो ऑलराउंडर्स पर सबसे ऊपर है हमारे पास शादाब खान। इन्होंने दो बॉलों में चार रन लिए नीदरलैंड के खिलाफ, जिम्बाब्वे के खिलाफ इन्होंने सत्रह रन लिए, इंडिया के मैच के खिलाफ इन्होंने सिर्फ पांच रन लिए। नेक्स्ट जो है हमारे पास शाकिब अल हसन है। यहाँ पर इनकी बॉलिंग की बात कर रहे हैं। इंडिया के खिलाफ इन्होंने दो विकेट लिए, थर्टी थ्री रन दिए। जिम्बाब्वे में कोई विकेट नहीं ले पाए थे, थर्टी फोर रन दिए थे और साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी दो विकेट्स ली और थर्टी थ्री रन दिए थे। नेक्स्ट है हमारे पास मोहम्मद नवाज, जो कि पाकिस्तान के प्लेयर है। इनकी अगर बात करें Recent Performance की, जिम्बाब्वे के खिलाफ इन्होंने 22 रन बनाए, इंडिया के खिलाफ 9 बनाए और इंग्लैंड के खिलाफ बनाए सिर्फ 10 रन। तो ये हो गए हमारे ऑलराउंडर प्लेयर्स। अब चलते हैं आगे हम हमारे बॉलर्स की तरफ। तो बॉलर्स में आप देख सकते हैं इबादत हुसैन है, न्यूजीलैंड के खिलाफ दो विकेट ली, 40 रन दिए। यूएई के खिलाफ इन्होंने दिए एक विकेट और 24 रन दिए। उसके बाद श्रीलंका के खिलाफ इन्होंने तीन विकेट ली और 51 रन दिए। तो आप देख सकते हैं Recent Performance इबादत हुसैन का बहुत अच्छा रहा है। नेक्स्ट जो है हमारे पास है मोहम्मद वसीम। इनकी अगर बात करें Recent Performance की, नीदरलैंड्स में दो विकेट ली, जिम्बाब्वे में चार और अफगानिस्तान में एक भी नहीं। तो देख सकते हैं कि अच्छा ये खेल रहे हैं, ऑलरेडी विकेट्स बहुत ज़्यादा ले चुके हैं। अब बात करें अगर अगले बॉलर की तो वो है तस्कीन अहमद। तस्कीन अहमद ने पिछले मैच में जो कि इंडिया के खिलाफ था इनका, उसमें कोई विकेट नहीं ली थी, पंद्रह रन दिए थे। जिम्बाब्वे के खिलाफ इन्होंने तीन विकेट ली थी, वहीं साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी एक विकेट इन्होंने ली थी। नेक्स्ट है हमारे पास हैरिस रॉफ। हैरिस रॉफ की बात करें बॉलिंग की तो नीदरलैंड के खिलाफ एक इन्होंने विकेट ली, जिम्बाब्वे के खिलाफ एक विकेट ली और इंडिया के खिलाफ ली थी इन्होंने दो विकेट्स। तो गाइज ये हो गए हमारे टॉप पिक्स के प्लेयर्स, हमने आपको बता दिया है पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों ही टीम से।
ये हमने आपको इसलिए बनाए हैं, बताए हैं ताकि आपको ये क्लियर हो जाए कि आपको अपनी Dream11 की टीम में कौन से प्लेयर्स लेने हैं। साथ ही साथ आप ये मत सोचिए सिर्फ इतने से ही प्लेयर्स बताए हैं हमने आपको, हमने आगे अलग-अलग कैटेगरीज के बेसिस पे और भी टॉप फाइव प्लेयर्स आपके लिए चूज किए हैं ताकि आपको पता चल जाए कि कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको आपने अपनी Dream11 टीम में लेना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> सॉरी, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट जो हमारे पास दो कैटेगरीज हैं यहाँ पर, वो है हमारे पास फैंटेसी पॉइंट्स और मोस्ट रन्स की कैटेगरी। तो चलिए शुरू करते हैं फैंटेसी पॉइंट से। सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट जिस, जिस प्लेयर के पास है वो है तस्कीन अहमद, 282 पॉइंट्स हैं। उसके बाद है शादाब खान 250 पॉइंट्स, उसके बाद मोहम्मद वसीम 250 पॉइंट्स, शाकिब अल हसन 234, उसके बाद हसन महमूद 208 पॉइंट्स। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है तीन प्लेयर्स हमारे पास बांग्लादेश से हैं और दो प्लेयर्स हैं हमारे पास पाकिस्तान के। नेक्स्ट कैटेगरी की अगर हम बात करें मोस्ट रन्स की, तो आप देख सकते हैं नाजमुल हुसैन ने बनाए हैं सबसे ज़्यादा 126 रन चार इनिंग्स में। वहीं लिट्टो दास ने 117 रन चार इनिंग्स में, शान मसूद ने 108 रन तीन इनिंग्स में, आफिफ हुसैन 71 रन चार इनिंग, मोहम्मद रिजवान 67 रन तीन इनिंग्स में। तो ये हो गए हमारे सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स और सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले प्लेयर्स। तो आप इनमें से देख लीजिए आपको कौन से ऐसे प्लेयर्स लेने हैं जो आपकी Dream11 टीम में आने के योग्य हैं। तो आप देख सकते हैं नाजमुल हुसैन ने सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं, इनको आप ले सकते हैं, बांग्लादेश के बैट्समैन हैं ये। वहीं अगर पाकिस्तान के बैट्समैन की अगर बात करें जिन्होंने सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं वो है शान मसूद। वैसे तो मोहम्मद रिजवान और जो कैप्टन है पाकिस्तान के बाबर आजम, वो ज़्यादा अच्छी बैटिंग करते हैं और मोस्टली रन्स भी बनाते हैं, लेकिन इस वर्ल्ड कप में उन दोनों को ही पता नहीं क्या हुआ है कि वो ज़्यादा जो है स्कोरिंग नहीं कर पा रहे हैं। आगे चलते हैं तो नेक्स्ट आप देख सकते हैं मोस्ट विकेट्स और मोस्ट सिक्सेस आ गए हैं हमारे पास। तो चलिए जानते हैं सबसे ज़्यादा विकेट किसने लिया है यहाँ पर। तो तस्कीन अहमद है, आठ विकेट ली है चार इनिंग में। मोहम्मद वसीम छह विकेट दो इनिंग्स में, शादाब खान छह विकेट तीन इनिंग, हसन महमूद छह विकेट चार इनिंग्स, शाकिब अल हसन पांच विकेट चार इनिंग्स में। उसके बाद मोस्ट अगर सिक्सेस की हम बात करें तो आप देख सकते हैं इफ्तिखार अहमद ने चार सिक्सेस लगाए हैं तीन इनिंग्स में, लिट्टो दास चार इन सिक्सेस, आफिफ हुसैन तीन सिक्सेस, मोसद्देक हुसैन दो सिक्सेस और नाजमुल हुसैन दो सिक्सेस। तो आप देख सकते हैं यहाँ से आपको पता चल गया है कि सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले और सबसे ज़्यादा सिक्सेस मारने वाले प्लेयर्स हमारे कौन से हैं। तो आप देख सकते हैं हमने आपके लिए इसीलिए अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड करके टॉप फाइव प्लेयर्स निकाले हैं ताकि आपको बिना क्लियरिटी के साथ पता चल जाए कि आपको कौन से प्लेयर्स अपनी Dream11 की टीम में रखने हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे हमारे पास आ गया है हाईएस्ट स्कोर और बेस्ट फिगर्स। यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर की अगर बात करें तो नाजमुल हुसैन 71 रन के साथ है सबसे ऊपर, उसके बाद लिट्टो दास 60 रन, शान मसूद 52, इफ्तिखार 51 रन, मोहम्मद रिजवान 49 रन। तो ये हैं सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्कोर्स वाले जो हमारे प्लेयर्स हैं वो। अब चलते हैं बेस्ट फिगर्स की तरफ। तो आप देख सकते हैं मोहम्मद रिजवान है 24 रन दिए, चार विकेट ली दो इनिंग में। शादाब खान 22 रन दिए, तीन विकेट ली तीन इनिंग में। फिर से शादाब खान 23 रन दिए, तीन विकेट ली तीन इनिंग्स में। मोहम्मद वसीम 15 रन दिए, दो विकेट ली दो इनिंग्स में। हैरिस रऊफ 36 रन दिए, दो विकेट्स ली और तीन इनिंग्स, वो भी तीन इनिंग्स में। तो आपने देख लिया कि बेस्ट फिगर्स वाले प्लेयर्स कौन से हैं और हाईएस्ट स्कोर्स किस प्लेयर्स ने बनाए हैं। तो बांग्लादेश के लिट्टो दास भी अच्छा प्लेयर प्लेयर हैं, अच्छी ये बैटिंग करते हैं और मोस्टली मतलब अच्छे स्कोर्स तो बना ही लेते हैं हर मैच में ये। और वहीं अगर बात करें शादाब खान जो कि पाकिस्तान के ऑलराउंडर प्लेयर हैं, ये भी बहुत ज़बरदस्त जो है बॉलिंग करते हैं, तो आप इनको एज अ बॉलर ले सकते हो अपनी टीम में। आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे पास आ गया है बेस्ट स्ट्राइक रेट और बेस्ट इकोनॉमी। तो चलिए शुरू करते हैं। बेस्ट स्ट्राइक रेट हमारे पास है मुस्ताफिजुर रहमान जी का, 300 इनका है स्ट्राइक रेट। उसके बाद शाहीन अफरीदी 188.89, हैरिस रऊफ 150, लिट्टो दास 144.44 और मोहम्मद नवाज 129.17। नेक्स्ट है हमारे पास बेस्ट इकोनॉमी। बेस्ट इकोनॉमी अगर मैं अगर हम बात करें तो है हैरिस रऊफ टॉप पर 5.27 के साथ, शादाब खान 5.50, मोहम्मद वसीम 5.57, नसीम शाह 5.67 और उसके बाद है मुस्ताफिजुर रहमान 5.69 फोर इनिंग्स में। तो आप देख सकते हैं बेस्ट इकोनॉमी में टॉप फोर प्लेयर्स पाकिस्तान की टीम से ही हैं। तो आपको इससे पता चल रहा है कि पाकिस्तान के बॉलर्स जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। वहीं अगर बेस्ट स्ट्राइक रेट की बात करें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पाकिस्तान से हमारे पास तीन प्लेयर्स हैं, वहीं बांग्लादेश से हमारे पास दो प्लेयर्स हैं। तो गाइज ये हो गई प्लेयर्स की इंफॉर्मेशन। आगे आ गई है हमारे पास ग्राउंड की इंफॉर्मेशन। तो ग्राउंड की इंफॉर्मेशन भी जान लेते हैं यहाँ पर।
तो आप देख सकते हो बैटिंग फर्स्ट करने वालों के 56 परसेंट चांस है मैच जीतने के, वहीं बॉलिंग फर्स्ट करने वालों के 33 परसेंट। और इस एडिलेड ओवल की मैं आपको एक खास बात बता देती हूँ कि ये जो ग्राउंड है वहाँ पर बैटिंग फर्स्ट करने वाली जो टीम है वो अच्छी बैटिंग कर पाती है। ये जो पिच है वो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, साथ ही साथ जो भी सेकंड बैटिंग करने आते हैं करने आती है टीम वो भी अच्छी बैटिंग ही करती है, क्योंकि पिच बैटिंग फ्रेंडली है तो जो बैट्समैन है वो अच्छा खेल पाते हैं। साथ ही साथ इस ग्राउंड की एक और चीज़ है कि यहाँ की जो बाउंड्री है वो ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो अच्छे आराम से सिक्सेस और फोर लग सकते हैं। लेकिन हम आपको बता दें, जब इंडिया और बांग्लादेश का लास्ट मैच हुआ था एडिलेड ओवल पर, वहीं पर बांग्लादेश ने बहुत ही ज़बरदस्त फील्डिंग करी थी और मोस्टली जो भी सिक्सेस फोर्स जा रहे थे उसकी वजह से कैच आउट हो रहे थे। आपको, आपने देखा ही होगा कि दिनेश कार्तिक भी कैच आउट हो गए थे और साथ ही साथ हार्दिक पंड्या, उन्होंने इतना अच्छा शॉट मारने की कोशिश की थी, लेकिन बांग्लादेश के फील्डर्स ने उनकी बॉल पकड़ी थी इतनी ज़बरदस्त तरीके से कि वो आउट हो गए थे। तो यहाँ पर जो है इस ग्राउंड पर बांग्लादेश ऑलरेडी पहले खेल चुका है इंडिया के वर्सेस में, लेकिन वहाँ पर इंडिया टीम जीत गई थी। लेकिन अब ये देखना है क्या पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में इस बार बांग्लादेश जीत पाती है या फिर नहीं। और आपको बता दें, बांग्लादेश ने इंडिया के खिलाफ तो बहुत अच्छी फील्डिंग की ही थी, तो अब बांग्लादेश को बहुत अच्छे से पता है कि कहाँ पर उनको किस तरह से खेलना है इस ग्राउंड पर। और साथ ही साथ बैटिंग फ्रेंडली ये पिच है, टॉस जो भी जीतेगा वो फर्स्ट बैटिंग ही चूज करने वाला है। और आपको बता दें एक और चीज़ जो इस ग्राउंड की है वो ये है कि यहाँ पर जो पेस बॉलर्स होते हैं वो ज़बरदस्त खेल पाते हैं, उनकी बॉल को एकदम अच्छा पेस मिलता है। तो ये हो गई हमारी ग्राउंड की इंफॉर्मेशन जो आपको बतानी बहुत इंपॉर्टेंट थी, जो आपकी हेल्प करने वाली है ये पता लगाने में कि मैच को कौन जीतने वाला है। तो चलिए आगे हम बात करें अगर Average Score की, तो फर्स्ट इनिंग का एवरेज है 173 और एवरेज सेकेंड इनिंग स्कोर है 142। अभी यहाँ पर अगर हम रिकॉर्ड्स की बात करें तो आप देख सकते हैं हाईएस्ट यहाँ पर बनाए हैं ऑस्ट्रेलिया ने 233 रन दो विकेट पे, लोएस्ट श्रीलंका ने बनाए हैं 99 रन 9 विकेट पे। हाईएस्ट चेज यहाँ पर किया है इंग्लैंड ने 158 रन 9 विकेट पे, वहीं लोएस्ट डिफेंडेड श्रीलंका ने किए 187 रन 6 विकेट पे। तो ये हो गई हमारी ग्राउंड की इंफॉर्मेशन। और मैं आपको बता दूं इस ग्राउंड पे पाकिस्तान के जो हैं 60 परसेंट चांस है जीतने के। अगर हम उनकी देखें गेम वगैरह तो बांग्लादेश से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ऑलरेडी पाकिस्तान, लेकिन बांग्लादेश इस ग्राउंड पे पहले खेल चुका है तो हो सकता है वो इस चीज़ का फ़ायदा उठाए और पाकिस्तान को हरा दे इस मैच में जो है। तो पाकिस्तान के है हमारे पास 60 परसेंट चांस इस मैच को जीतने के। वहीं अगर हम बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश के हैं 40 परसेंट चांस इस मैच को जीतने के। तो चलिए अब टीम एनालिसिस की हम बात करते हैं यहाँ पर।
यहाँ पर हम बात करेंगे कि दोनों टीम्स की जो है ओपनिंग कैसी है, middle order, batting depth, pace bowling, spin bowling कैसी है। तो आपको बता दें ग्रीन का मतलब यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है और ब्राउन का मतलब है एवरेज। तो देख सकते हो आप पाकिस्तान की जो टीम ओपनिंग है वो एवरेज है, क्योंकि बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं कुछ मैचेस से, इस वजह से ये एवरेज है। वरना अगर बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान अच्छा परफॉर्म कर रहे होते तो यहाँ पर जो है इनका टीम ओपनिंग एकदम स्ट्रांग होती। वही बांग्लादेश की जो टीम ओपनिंग है वो स्ट्रांग है। और आपको बता दें जो मिडल ऑर्डर है वो पाकिस्तान का स्ट्रॉन्ग इसीलिए दिखा रहा है क्योंकि जो मिडल ऑर्डर के जो प्लेयर्स हैं वो ओपनिंग बैट्समैन बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान से ज़्यादा अच्छा खेल पा रहे हैं इस टाइम पे। और बांग्लादेश का जो है मिडल ऑर्डर वो एवरेज है। बैटिंग डेप्थ दोनों ही टीम्स की एवरेज है, कोई ज़्यादा खास नहीं है किसी की भी। पेस बॉलिंग यहाँ पर दोनों ही टीम्स की स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं टक्कर का मुकाबला होने वाला है बॉलिंग में, क्योंकि दोनों की ही पेस बॉलिंग ज़बरदस्त है। स्पिन बॉलिंग यहाँ पर दोनों की ही एवरेज है। और आपको मैंने बता ही दिया था स्टार्टिंग में कि इस ग्राउंड पर पेस बॉलिंग ही मेन है, पेस बॉलर ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं। तो अब ये देखना होगा कि इस बार पेस बॉलर्स किसके कमाल कर पाते हैं, पाकिस्तान के या फिर बांग्लादेश की टीम के। वहीं अगर बात करें हम पेस वर्सेस स्पिन की, इस ग्राउंड के अकॉर्डिंग लास्ट टेन मैचेस थे तो 63 विकेट्स ली हैं पेस बॉलर्स ने, वहीं 28 ली हैं स्पिन बॉलर्स ने। तो आप देख सकते हैं 63 और 28 में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। पेस बॉलर्स के लिए बहुत अच्छा मौका है अपनी परफॉर्मेंस यहाँ पर दिखाने का दोनों ही टीम्स के, और पता चल जाएगा कि कौन से जो है पेस बॉलर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि हमने तो देख लिया है दोनों के जो पेस बॉलर्स है कंपेयर किया है हमने, दोनों के दोनों ही स्ट्रॉन्ग है। तो अब देखना पड़ेगा मैच में कि किसके पेस बॉलर ज़्यादा कमाल कर पाते हैं इस मैच में। वहीं पॉइंट्स टेबल की बात हमने स्टार्टिंग में भी करी थी, लेकिन अब फिर से कर लेते हैं एक बार। तो आप देख सकते हैं दोनों ही टीम्स के पॉइंट्स तो चार चार ही है, लेकिन नेट रन रेट की बात करें, देख सकते हो बांग्लादेश का माइनस में है minus one point two seven six, वहीं पाकिस्तान है plus one point one one seven. तो आपने देख लिया कि नेट रन रेट में काफ़ी ज़्यादा फर्क है इनके। और अगर दोनों ही बांग्लादेश ये मैच जीतता भी है तो उनको काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोर से ये मैच जीतना पड़ेगा। और जो मैंने आपको स्टार्टिंग में एक बात बताई थी उसको दोबारा बता देते हैं कि इससे पहले होने वाला है साउथ अफ्रीका और नीदरलैंड्स का मैच, और इस मैच के बाद होगा इंडिया और जिम्बाब्वे का मैच। और अगर इन दोनों मैचेस में साउथ अफ्रीका और इंडिया मैचेस जीत जाती है तो पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों में से किसी का भी कोई चांस नहीं है सेमीफिनाले में जाने का। लेकिन अगर उन दोनों मैचेस में कुछ उल्टा हो जाता है, साउथ अफ्रीका हारती है या फिर इंडिया हारती है जिम्बाब्वे से, तो हो सकता है जो ये टीम, जो ये मैच जीते टीम उसके आगे जाने के थोड़े से चांसेस जो हैं बढ़ जाएंगे सेमीफिनाले में। तो गाइज ये मैंने आपको बताया है पाकिस्तान और बांग्लादेश के मैच का इंफॉर्मेशन, प्रिडिक्शन बताया है मैंने आपको, Dream11 में भी आपकी हेल्प कर दी है, इतनी सारी इंफॉर्मेशन दे दी है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो आप बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ये थी PakistanvsBangladesh की मैच प्रिडिक्शन, हमने आपको बता दिया है कौन से प्लेयर्स सही हैं आपके Dream11 के लिए, साथ ही साथ हमने जो Venue की भी इतनी सारी बात कर दी है। और ये ध्यान रखिए पाकिस्तान के 60% चांस है जीतने के, बांग्लादेश के 40% है, लेकिन ऐसा श्योर नहीं है क्योंकि बांग्लादेश अगर इस बार अपना परफॉर्मेंस अच्छा करके दिखा देता है तो पाकिस्तान हार भी सकती है। और एडिलेड पे ऑलरेडी बांग्लादेश पहले खेल चुकी है तो उनको पता है कि एडिलेड पे कैसा गेम होता है, तो उनके लिए ये एक प्लस पॉइंट भी होने वाला है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन करना, वहां पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो कि cricket से ही रिलेटेड है।